अज सूरमय तक आप शेयर करुए हूँ Wea अजने के चार से पाँचकरी लसन की करश absolument उसमें भाद हम इसमें आड़ कर देंगे आधा नीबू का रस अब इसमें आड़ करेंगे एक तीस्पून भरकर कश्मीरी लालमिच पाउडर, हाफ टीस्पून एड़ करेंगे हल्दी पाउडर, नमक एड़ करेंगे स्वादनुसार और अच्छी तरह से इन सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे मसाले हमने अच्छी से कोट कर लेना है मच्ची के उपर ताकि उसका फ्लेवर जो है वो हर तरफ आएगा तो ये देखे अच्छी तरह से मैंने mix कर लिया है मसाल अच्छे से लग गया है तो अब हम इसे रख देंगे आधे से 1 घंटे के लिए marinate होने के लिए आधे 1 घंटे बाद हमें रवा ले लेंगे यानि सूजी ले लेंगे और सूजी में हम add कर देंगे थोड़ा सा नमक और मिक्स कर लेंगे और आदा गंटा हो चुका है तो हम तबा गरम करने रग देंगे और तवे पे हम एड़ कर देंगे 1 टेबस पून तेल और तेल को हम अच्छा गरम कर लेंगे पिश फ्राइ करते वक तेल अच्छा गरम होना चाहिए तब ही वह फिश जो है वह चिपकती नहीं है तबे पर तो यह देखिए मैरिनेट करते हुए आधा गंटा हो गया है उसके बाद हम इस तरह से रवे से कोट कर लेंगे फिश को तो यह देखिए अच्छी तरह से हमें कोट कर लेना है और गरम जब हो जाएगा तेल तब हम इस पर रख देंगे फिश को तो इसी तरह से सभी फिश हम आड़ करते जाएंगे मैं फिश आड़ कर दी हैं अब मेडियाम फिलेम पर इससे पकने देंगे मीडियाम फिलेम पर पकते हुए 2-3 मिनिटअब दूसरी तरफ से हम इससे अच्छी से फ्राइए कर लेंगे तो आप ज Рमी से इससी तरह से बनेंगी अगर तेल की जरुत हो तो आप थोड़ा तेल स और बहुती फिश हमारी अच्छी तरह से कुरकुरी फ्राय हो गई है तो आप भी इसी तरीके से यह सुर्मई फिश फ्राय को जरूर अब सर्फ करें इसे राइस के साथ सालन के साथ सुर्मई फिश करी कि जिसका वीडियो मैंने पहले ही शेयर कर दिया है आपके साथ और रेस